नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है indiandiscovery92 में। और आज भाई मैं आया हुआ था सांचौर, और आपको पता है कि जालौर हुआ, सांचौर हुआ, ये जो एरिए हैं, मेरे को लगता है कि ये एरिए एक तरीके से मारवाड़ी घोड़ों के गढ़ माने जाते हैं। और यहाँ से एक से बेस्ट एक घोड़ा घोड़ी इस एरिए से भाई निकल के गया है। तो आज मैं इस एरिए में आया हुआ था, तो हम आपको किस फार्म की वीडियो दिखाने वाले हैं और कौन-कौन से घोड़े दिखाने वाले हैं वो सब हम आपको बारी-बारी से पार्टों के रूप में दिखाएंगे। बाकी सर नमस्ते, कैसे हो सर?
नमस्कार प्रदीप भाई, आप हमें अत्यधिक प्रसन्नता हुई कि आप लंबी बेसब्री प्रतीक्षा के पश्चात यहाँ पहुँचे हो, और वो भी एक इंटीरियर वे में।
बढ़िया सर। बिल्कुल सर,
आपका बहुत बहुत हृदय की अन-, अनंत गहराई से स्वागत और अभिनंदन।
बिल्कुल बिल्कुल सर, थैंक यू सर। बाकी सर मैं चाहूँगा सबसे पहले एक बार अपना पूरा नाम, फार्म का नाम और अपने जो ये गांव है इसकी क्या लोकेशन है और जिला कौन सा लगता है?
सर हमारे गांव का नाम Chora है जी।
Chora, ओके।
ये सांचौर तहसील और जिला भी अब नवीन नवगठित नवसर्जित जिला बन गया है सांचौर, तो सांचौर में आता है।
हम्म,
और मेरा नाम जयकिशन है और फॉर्म का नाम अपने ShreeVilleshwarParadiseHorse Stud Farm Chora जी।
फार्म का क्या नाम है? जय किशन जी, Chora. और ये सांचौर से कितना पड़ जाता है सर अपना?
ये 22 kilometre far away from Sanchore, बाईस तेईस किलोमीटर।
यानी सांचौर से 22-23 किलोमीटर।
या
बाकी आपके पास से कौन सा हाईवे गुजरता है? यानी कि
ये एन एच सिक्सटी एट, हाँ, it is only fifteen kilometre only.
68, यानी कि बहुत पास में ही है यानी कि।
हाँ, या
तो कितने घोड़ा घोड़ी हैं सर टोटल अगर बात करें फार्म पे?
अपने अभी छोटे बड़े कुल मिलाकर के घोड़े बच्चे बच्ची इंक्लूड करें तो 14 है, चौदह जी।
हम्म, हम्म, यानी कि 14 घोड़ा घोड़ी है। तो अगर बात करें हम सर लोगों को अभी अपने फार्म का जो सबसे मेन घोड़ा है वो और एक बच्चा, हम देवराज का बच्चा आया ना शायद, है ना, तो वो देवराज का बच्चा हम लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाले हैं।
जी या या सर जी।
तो अगर बात करें सर जो अभी हमारे सामने घोड़ा खड़ा हुआ है, क्या नाम है इस घोड़े का?
इस घोड़े का नाम प्रदीप जी Dalshingara है, Dalshingara।
Dalshingara। और अगर इसके बाप की बात करें तो सर बाप कौन है?
इसके बाप राजवीर जो रत्नाकर लाइन का है, राजशेखरा का, तो उसका है।
हम्म, हम्म, तो किसके पास में सर ये राजवीर अभी घोड़ा?
आ, पावड़ासन है भूपेंद्र जी देसाई।
वो भूपेंद्र भाई वाला?
या सर बिल्कुल।
बिल्कुल। अगर माँ की बात करें सर इस घोड़े की?
माँ इसकी जो है वो द्रोणा की है, जो द्रोणा पहले गेरी गिल के पास था और अभी सचिन जी लागड़ के पास है।
द्रोणा की, बिल्कुल। तो माँ कहाँ पे है सर इसकी अभी?
और माँ अभी यहीं हमारे नज़दीक है गांव में, वहीं है।
हम्म, हम्म, तो माँ की क्या उम्र हो गई सर?
माँ की उम्र तो देखो एग्जैक्ट मुझे पता नहीं है, लेकिन होगी काफ़ी बड़ी है,
हम्म, और हाइट में कितनी है सर?
हाइट में सिक्सटी थ्री है करीब।
सिक्सटी थ्री है बिल्कुल।
या सर, बिल्कुल बहुत ही लेंथ, साइज, हाइट सब क्लियर है।
और और घोड़ा कितना होगा सर हाइट में, इसका बाप यानी कि Dalshingara का?
इस Dalshingara का बाप जो राजवीर है पावड़ासन, तो उसकी हाइट सिक्सटी सिक्स नियर अबाउट।
हम्म सिक्सटी सिक्स के करीब, यानी छियासठ, सिक्सटी सेवन, यानी एक दो ऊपर नीचे भी हो सकता है यानी कि ना।
या सर, या सर, हाँ सासठ, पैंसठ सासठ की हाइट है अभी अगर अपन देखें तो।
बिल्कुल। बाकी उम्र में कितना हो गया है सर घोड़ा?
ये जो अपने पास है, इस जो आपके सामने है, इसकी एज हो गई है अभी थर्टी फोर मंथ।
हाँ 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 थर्टी फोर मंथ।
या सर,
तो दो दांत में लग गया होगा सर अभी?
दो दांत कर लिए सर, बस जस्ट हुए ही है अभी।
कितने टाइम पहले कर लिए थे दो दांत? अभी हुए ही यानी कि।
हाँ
और हाइट में कितना हो गया सर?
हाँ, सिक्सटी फोर हो गया सर प्रदीप जी।
सिक्सटी फोर।
या सर,
तो अभी कितना और जा सकता है सर आपके हिसाब से हाइट में?
अब देखो इसके बाप की हाइट तो लेगा ही लेगा, इसकी माँ भी बहुत पावरफुल है, और उससे भी बड़ी बात यह है कि इसकी माँ द्रोणा की है और माँ की माँ जो है वो देवराज देव दरबार मठ की है, पंच कल्याण।
हम्म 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 हम्म
बहुत बड़ी बिग ब्रूड बेयर है, बहुत ज़बरदस्त है, सब एलाइव है और बहुत ही डीएनए वगैरह सब क्वालिफाई है।
बिल्कुल, यानी कि लगभग मान के चलो पैंसठ छियासठ जा सकता है ना।
हाँ, sixty five sixty six easily he can achieve.
अगर सर बात करें बच्चे वगैरह आए या फिर घोड़िया मैट कराना चालू करा कि नहीं करा अभी?
अभी तक तो देखो मैट के उद्देश्य से आ, काम नहीं हुआ है।
हम्म
अभी महज नौ दस घोड़ियों पे क्रॉस करवाया है, चालू अभी शुरू ही की है।
यानी अभी सिर्फ कवरिंग चालू करी करी है। ओके।
एक घोड़ी पे थोड़ा पहले शुरू कर क्रॉस कर दिया था, तो उसका बच्चा बच्ची अभी दो महीने से अपने ही फार्म हाउस पे आ जाएगा,
हम्म यानी आपके पास ही इस घोड़े का पहला रिजल्ट आने वाला है और बाकी बाहर आठ नौ घोड़िया और।
पहला रिजल्ट आएगा बिल्कुल। बाहर तो बाहर जो आठ नौ घोड़ियाँ क्रॉस की है उसको अभी एक महीने से ही छोड़ना शुरू किया है।
हम्म तो बात करें सर फीस कितनी रख रखी है घोड़े की?
अब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड।
ट्वेंटी फाइव।
जी।
बाकी सर जो ये घोड़ा है अपने घर की होम ब्रीड है या कहीं से खरीद के लेके आए थे?
हम्म। नहीं, ये अपने पास में ही एक गांव है, तो वहाँ से अपने सरपंच महोदय है उनसे ख़रीदा है।
हम्म कितना टाइम हो गया सर आपको खरीदे हुए?
अब इसको ख़रीदे हुए अपने टाइम हो गया है करीब दस एक महीने।
दस एक महीने।
जी
यानी कितनी उम्र में ले आए थे आप सर?
वो समझ लो आप मिल्क टीथ में ही था, बाईस इक्कीस बाईस का ऐसा ही था।
मिल्क तीत में ही ले आए होंगे। तो सर क्यों लेके आए, क्या पसंद आया आपको इस घोड़े में जिसकी वजह से आप इसको लेके आए?
देखो ये आपके सामने ही है और इसकी पेडिग्री और प्रोजनी जैसा कि हम पीछे से देखते आए हैं, इसकी माँ, माँ की माँ, इसका बाप, बाप की माँ, ओवरऑल जो है वो तीन ब्लड ले रहा है।
हम्म हम्म हम्म
आप देखिए, एक तो रत्नाकर लाइन का, दूसरी तरफ आप देखोगे तो आलिशान लाइन जो द्रोणा की इसकी माँ है, और तीसरी तरफ अगर हम उसकी ब्यूटी इंक्लूड करें इसमें तो वो अपने सामने है देवराज देव दरबार मठ की।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
तो कुल मिला करके जो ये ब्लड है वो तीनों का संगम है।
बिल्कुल।
तो निश्चित रूप से a time will come when this he will give more better result than others. और इसका पूरा ब्लेज है, हाथ पांव ओनली ब्लेज, ब्लैक कलर है, आप देख ही रहे हो।
मार्किंग में क्या है सर? सिर्फ पट्टा है। हम्म हम्म
और बहुत मजबूत है। और कानों से देखिए जो मारवाड़ी कैरेक्टर्स होते हैं, फीचर्स, वो सब लिए हुए हैं।
हम्म। और मेरे को लगता है कि वैसे भी आपका जो जालौर एरिया हुआ, सांचौर हुआ, मेरे को लगता है कि इस एरिया के बारे में बताने की कोई ज़रूरत रह नहीं गई है, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान को पता है कि इस एरिया ने जो पैदा करा है वो मेरे को लगता है शायद किसी ने पैदा नहीं करा होगा।
नहीं, इस बेल्ट से जी सर, आपकी बात बिल्कुल राइट है। मारवाड़ी का जो गढ़ कहें या जो केंद्र कहें तो उसके बीचों बीच में ही हम बैठे हैं और वहीं आप पधारे हो। और जालोर सांचोर जो ये बेल्ट है, इसी में ही मारवाड़ी का मूलतः बच्चे बच्चियां अच्छी तैयार होती है।
हम्म
आप घोड़े चाहे यहाँ से अच्छे जितने भी थे उनको ले गए हैं, लेकिन इसका अर्थ ये कतई नहीं समझा जाए कि अब हमने वहाँ से जो छीन लिया है अब ये पैदा नहीं कर पाएंगे। ये ऐसी भूमि है,
क्योंकि अब पहले पहले वाले भी तो आपने पैदा करे थे।
हाँ वो भी किए हैं और यहाँ लगातार इसी कदर पैदा होते ही जाएंगे।
हम्म यानी कि ये नहीं समझे कि लोग कि जालौर और सांचौर खाली हो गया।
हाँ निश्चित रूप से सर्टेनली ऐसा कभी नहीं होगा। और यहाँ ब्लड ये बहुत ही अच्छी तरह से चलता रहेगा।
बाकी सर घोड़े की कवरिंग चालू है अभी?
हाँ, अब आपके माध्यम से शुरू कर रहे हैं। अभी तक चालू होकर के हमने किसी भी प्रकार से प्रचार प्रसार या प्रोपेगेंडा नहीं किया है।
बिल्कुल। हम्म
फर्स्ट टाइम आप पधारे हो और आपके माध्यम से ही हम ये शुरुआत करना चाह रहे थे।
यानी कि इस वीडियो के जाने के बाद से कवरिंग चालू है ना?
जाने के बाद से ही ये शुरू है।
तो बाकी सर अगर हम बात करें, जैसे अभी हमारे सामने हम लोगों को एक और बच्चा दिखाने वाले हैं, तो हमारे सामने जो बच्चा खड़ा हुआ है किसका है ये?
जी, ये देवराज रनिया का है।
देवराज रनिया का।
जी, इसका इसका नाम वीरम देव है।
क्या नाम है सर बच्चे का? बीरम देव।
जी।
तो अपने घर का ही बच्चा है सर?
नहीं, ये भी घर का नहीं है, ये भी हमने परचेज किया है गंगानगर से, राजस्थान।
तो ये कहाँ से लेके आए थे? गंगानगर से। तो कितना टाइम हो गया सर आपको लिए हुए?
ये लिए हुए दो तीन महीने हुए हैं, दो महीने हुए हैं।
दो तीन महीने। और उम्र में कितना है बच्चा?
और उम्र में हो गया ये साढ़े आठ नौ महीने, नौ महीने के करीब है हमारे।
साढ़े आठ नौ महीने का। बिल्कुल। तो क्या खासियत लगी सर इसकी वजह से ये बच्चा लेके आए?
देखो सर, मैं एक
क्योंकि मेरा लगता है आपके पास में पहला भी तो घोड़ा था ही ना।
घोड़ा था वो तैयार हो गया है और तब तक सेकंड हम ऐसा तैयार करने जा रहे हैं जो एक डिफरेंट ब्लड है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो ये जो पहले है वो रत्नाकर लाइन का है मूलतः, भले ही उसने तीनों ही ब्लड लिए हुए है, अपने में सींचा है रंगों में, लेकिन कुल मिला करके उसका मूलतः जो बाप का ब्लड माना जाता है।
हम्म हम्म
तो फिर हमने ये लाइन जो आलीशान लाइन से भी एक बच्चा तैयार हो जाए तो आने वाले समय में अपने घोड़ियों पे और जो इनकी इस घोड़े की जो बच्चे बच्ची आएंगे तो उस पर भी काम लिया जाएगा।
यानी लाइन के हिसाब से डिफरेंट थोड़ा सा।
बिल्कुल डिफरेंट। हाँ,
तो बाकी सर बच्चे की मार्किंग क्या है बीरमदेव की?
वीरमदेव की मार्किंग सिर्फ स्टार है और बाकी पूर्णतः आप देख सकते हो ब्लैक है, आपके सामने है।
हम्म। तो आपको किसी ने बताया था ये बच्चा कि सर कैसे कैसे मिला बच्चा यानी कि?
नहीं, जिस समय इसका जन्म हुआ उसी समय मैंने तय कर लिया था कि, और हमारे बहुत ही आदरणीय श्री खुशवंत सिंह जी सिख है, बहुत ही भले आदमी हैं, तो उनसे मैंने आग्रह भी किया कि इस बच्चे को आप मुझे ही दोगे, तो उन्होंने साफ और स्पष्ट बोल दिया कि ये सिर्फ और सिर्फ आपका ही है, आप जब चाहो तब ले जाएं।
हाँ। हम्म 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 यानी कि आपने बुकिंग पहले ही करा दी थी।
बुकिंग पहले ही कर दी।
बिल्कुल।
तो बच्चे की इस एज के अकॉर्डिंग अगर देखें तो गर्दन देखिए, Marwari confirmation, length, size, height overall बहुत ही ज़बरदस्त है, डबल बोन है।
कितन कितना हाइट तक चला जाएगा सर? क्या कहता है आपका?
ये सर, ये निश्चित रूप से 66 से एबो ही जाएगा, प्लस ही जाएगा, अंडर रहने 100% 67 के करीब जाएगा पक्का।
सिक्सटी सिक्स से। बिल्कुल, मेरे को लगता है कि और यहाँ के जो लोग हैं मेरे को लगता है कि मेहनती बहुत हैं, तो जो कहते हैं वो करके भी दिखा देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है ना।
नहीं, जो भी अपने देसी खान पान है उसके अकॉर्डिंग जो चीज़ है वो सारी दे करके उसको तैयार किया जा रहा है।
हम्म।
सारे ऐसे व्यंजन हैं जिससे इनकी अभिवृद्धि संभव हो। हम वो संभवतः नेचुरली ग्रोथ में ही विश्वास करते हैं और नेचुरली खिलाते हैं।
यानी कि प्रोडक्ट वगैरह कुछ भी नहीं।
नहीं नहीं नहीं,
मेरे को लगता है आपके ये एरिया में तो प्रोडक्ट वगैरह कोई देता ही नहीं होगा,
आ नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, कतई नहीं। We are
क्योंकि आपके यहाँ का तो जो वातावरण है वही मेरे को लगता है कि प्रोडक्ट का काम कर जाता है ना।
बिल्कुल बिल्कुल, वर्षों से सदियों से जो भी घोड़े रखे आ रहे हैं, और मारवाड़ी अपने आप में एक ऐसा ब्लड है, अगर इसको आपने if we are totally depend upon natural things, अगर हम उसे नेचुरल चीज़ों पर निर्भर होकर के कुछ देना चाहते हैं तो वो उसकी सिर्फ हमें ये नहीं दिखाना है कि इसकी शाइनिंग बहुत ज़्यादा है या नहीं है, सिर्फ ये भी नहीं दिखाना है कि सौ में प्रेजेंट करके लोगों को एक बार चकाचौंध में गुमराह कर दे।
हम्म हम्म हम्म
कुल मिला करके सीधा अर्थ हमारा ये है कि इसकी एज भी लंबी हो, ये दीर्घायु बने, ये सुखी रहे, ये भी साथ में रहता है, ताकि उसको ऐसा नेचुरली खिलाएं जिससे उसको कोई क्षति ना हो, दिक्कत नहीं हो।
कोई दिक्कत वाली बात ना हो। बिल्कुल। बाकी दोस्तों आपने इस वीडियो के अंदर देखे भाई घोड़ा और एक देवराज का बच्चा, और दोनों ही मेरे को लगता है कि सर ने बहुत दमदार तरीके से तैयार किए हैं। बाकी हम आपको अगले नेक्स्ट पार्ट के अंदर कुछ घोड़ियाँ हैं, दो घोड़ियाँ और उनके बच्चे हम आपको नेक्स्ट पार्ट के अंदर दिखाएंगे। Okay sir, thank you.
Thank you sir.